सो गुड मॉर्निंग गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 28 अक्टूबर के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे क्या पूछ रहे हैं, अभी भारतीय सेना के द्वारा छिहत्तरवा सेवेंटी सिक्स्थ नंबर का इन्फेंट्री दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 27 अक्टूबर को। तो भारतीय सेना हर साल 27 अक्टूबर को पैदल सेना दिवस के रूप में मनाती है और इस बार ये इसका सेवेंटी सिक्स्थ नंबर का संस्करण है। अच्छा, इसे क्यों मनाते हैं हम 27 अक्टूबर को? तो ये दिन स्वतंत्र भारत की पहली सैन्य घटना की याद के रूप में मनाया जाता है, जब यानी कि 27 अक्टूबर 1947 को कश्मीर घाटी में पाकिस्तानी सेना और लश्कर आक्रमणकारियों ने जम्मू कश्मीर को हथियाने की कोशिश की थी। तब भारतीय सेना की सिख रेजिमेंट की पहली बटालियन ने भारतीय धरती पर पहले हमले पर जीत हासिल करने के लिए लड़ाई लड़ी थी। और याद रखना, इन्फेंट्री भारतीय सेना की सबसे बड़ी लड़ाकू शाखा है, जिसे युद्ध की रानी यानी कि क्वीन ऑफ ऑफ बैटल के रूप में भी जाना जाता है। अच्छा, इसी से संबंधित तीन डे आपको और याद रखने हैं। आप जानते हो 15 जनवरी को थल सेना दिवस के रूप में मनाते हैं। क्यों? क्योंकि 15 जनवरी 1949 को जो फील्ड मार्शल थे के एम करियप्पा, वो भारतीय थल सेना के पहले कमांडर इन चीफ बने थे, इसीलिए हम मनाते हैं 15 जनवरी को थल सेना दिवस के रूप में। एक 26 जुलाई याद रखना है, कारगिल विजय दिवस के रूप में मनाते हैं, क्योंकि 26 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे नाइनटीन नाइनटी नाइन के दिन कारगिल युद्ध पे हमने विजय प्राप्त की थी और इसे ऑपरेशन विजय के नाम से जाना जाता है। और एक 16 दिसंबर याद रखना विजय दिवस के रूप में मनाते हैं, विक्ट्री डे के रूप में। 1971 में भारत पाक युद्ध में पाकिस्तान पर भारत की जीत के उपलक्ष्य में ये दिन मनाते हैं। तो ये आप याद रखेंगे। हम बढ़ते आगे। अब बताइए, हाल ही में किस देश की महिला क्रिकेटरों को पुरुष क्रिकेटरों के बराबर फीस देने की घोषणा की गई है? तो आंसर होगा भारत। तो अभी बीसीसीआई के जो सचिव हैं कौन है? जय शाह, अमित शाह के बेटे हैं। अभी उन्होंने ये घोषणा की है कि भारत की महिला क्रिकेट खिलाड़ियों को भी पुरुष क्रिकेट खिलाड़ियों के बराबर फीस मिलेगी। तो टेस्ट मैच के लिए 15 लाख रुपए, ओडीआई के लिए 6 लाख रुपए और टी ट्वेंटी के लिए 3 लाख रुपए फीस दी जाएगी। पहले हम बीसीसीआई की बात करते हैं, board of cricket council in India. स्थापना होती है 1928 में, मुंबई में हेडक्वार्टर है और अभी इसके नए अध्यक्ष बने थे, नया अपॉइंटमेंट वाला प्रश्न आ गया, थर्टी सिक्स्थ नंबर के अध्यक्ष बने थे रॉजर बिन्नी। किसकी जगह? सौरव गांगुली की जगह। सचिव जय शाह है और इसके उपाध्यक्ष पूछेंगे तो राजीव शुक्ला है। अब एक प्रश्न मैं आपसे पूछता हूं, इसी प्रश्न से संबंधित है वो, कि इससे पहले किस देश ने महिला और पुरुष क्रिकेटरों को बराबर पैसा देने की घोषणा की थी?
बताओ, हमने पढ़ा था ये प्रश्न कई बार। तो आंसर होगा न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने। आप जानते हो वुमेन्स इक्वलिटी डे, महिला समानता दिवस कब होता है? 26 अगस्त को होता है। और अगर आपसे पूछे सबसे पहले किस देश ने महिलाओं को वोटिंग राइट्स दिए थे, तो फिर उत्तर हो जाएगा न्यूजीलैंड। आप जानते हो इंटरनेशनल वुमेन डे कब मनाते हैं? 8 मार्च को। और हमारे यहाँ पे नेशनल वुमेन्स डे कब मनाते हैं? 13 फरवरी को, सरोजिनी नायडू जी की जयंती को। सरोजिनी नायडू जानते हो ना, भारत की पहली महिला गवर्नर थी ये। और पहली महिला मुख्यमंत्री कौन थी? सुचेता कृपलानी। ये दोनों उत्तर प्रदेश की बनी थी। वैसे पहली महिला डिफेंस मिनिस्टर कौन थी हमारी? निर्मला सीतारमन। यहाँ फुल टाइम की बात कर रहे हैं। अच्छा, पहली महिला रेलवे मंत्री कौन थी? तो आप जानते ही हो, ममता बनर्जी थी। अच्छा, महिलाओं की बात चल रही है तो कुछ और प्रश्न मैं आपसे पूछता हूँ, पर इनके उत्तर मैं नहीं दूंगा, अब आप ही को देने। बताओ बताओ कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? और अगर पूछा जाए कि कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष, तो वो भी बताओ। यूनाइटेड नेशन महासभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन रही? और लोकसभा की पहली महिला स्पीकर कौन थी? और हमारी पहली महिला चीफ इलेक्शन कमिश्नर, मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थी, ये भी बताओ। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आपको बता दूं, इस तरह के सारे प्रश्न हम लोग रिवाइज करते हैं हमारी रिवीजन वाली क्लास में, और एक बार नहीं कई बार हम इनको रिवाइज करते हैं। भाई रिवीजन का मतलब यही तो है, एक ही चीज को बार बार पढ़ना, तभी तो उसे रिवीजन वाली क्लास हम बोलते हैं। ताकि अगर आपको एक बार चीज याद नहीं हो रही तो वो दूसरी बार में हो जाएगी, दूसरी बार नहीं होगी तो तीसरी, चौथी, पांचवी बार, कभी ना कभी तो याद होगी ना। तो अगर आप वो वीडियो नहीं देखते हैं और अगर आपको याद करने की दिक्कत है कि चीजें आपको याद नहीं होती है, तो वो वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा। वो वीडियो आप जरूर से देखना। अभी इन प्रश्नों के उत्तर दो, हम बढ़ते आगे। फिर बताइए, अक्टूबर 2022 में हर घर जल के तहत 100% घरों तक नल से जल कनेक्शन देने वाला अभी राज्य कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा गुजरात। तो अभी आपको याद होगा, अभी अगस्त के महीने में हम लोगों ने पढ़ा था कि गोवा हर घर जल के तहत 100% घरों तक नल से जल कनेक्शन देने वाला पहला राज्य बना था देश का। और वहीं पहला जिला पूछेंगे तो ये मध्य प्रदेश का बुरहानपुर बना था, और अब गुजरात राज्य बन गया है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि राज्य के सभी ग्रामीण क्षेत्रों में, सभी घरों में नल के माध्यम से सुरक्षित पेयजल उपलब्ध कराया जा रहा है। पहले हम जल जीवन मिशन की बात करते हैं, जो कि लॉन्च हुआ था 2019 में, जिसका उद्देश्य क्या है? 2024 तक देश के हर गांव में नल से पेयजल उपलब्ध करवाना। अच्छा चलो बताओ, भारत का अभी पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश कौन सा बना था? तो आंसर होगा अंडमान निकोबार। आप जानते हो हवा से जल वाष्प को पीने योग्य पानी में बदलने वाली मशीन का नाम क्या है? तो आंसर होगा मेघदूत। और जल की बात चल रही है तो एक इंपॉर्टेंट अवार्ड आप याद रखना, स्टॉकहोम जल पुरस्कार 2022 का ये जीता है प्रोफेसर विल्फ्रेड ब्रुट्सर्ट ने।
इसे दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित जल पुरस्कार कहते हैं, इसे नोबेल प्राइज ऑफ वाटर भी कहा जाता है। आप जानते हो अभी तीसरे राष्ट्रीय जल पुरस्कारों के तहत सर्वश्रेष्ठ राज्य की श्रेणी में पहला पुरस्कार मिला था उत्तर प्रदेश को, जबकि सर्वश्रेष्ठ जिलों की श्रेणी में उत्तर प्रदेश का मुजफ्फरनगर पहले स्थान पर रहा था। और भारत का डिजिटल वाटर Bank एक्वेरियम कहाँ पे लॉन्च किया गया? बंगलुरु में। अच्छा, पानी के नीचे कौन सी मेट्रो चलेगी? तो कोलकाता मेट्रो चलेगी हुगली नदी के नीचे। और बताओ भारत की पहली वाटर टैक्सी सेवा का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था? मुंबई में। वैसे आप जानते हो वाटर प्लस सर्टिफिकेट पाने वाला पहला शहर कौन सा बना था? तो आंसर होगा इंदौर। जबकि चौबीसों घंटे सातों दिन नल से स्वच्छ जल देने वाला पहला शहर बना था उड़ीसा का पुरी। और वैसे जल जीवन मिशन के तहत सोवा हर घर जल वाला जिला बना था हिमाचल प्रदेश का चंबा जिला। और बताओ जल मेट्रो परियोजना वाला भारत का पहला शहर कौन सा बना था? तो आंसर होगा कोच्चि। वर्ल्ड वाटर डे कब मनाते हैं? 22 मार्च को। और वैसे जल शक्ति मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत है। अब वैसे बात तो यहाँ पे गुजरात की है, तो ये रहा मैप में गुजरात। देखो गुजरात की कैपिटल गांधीनगर है, जो कि निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी है गृह मंत्री अमित शाह का, जिनके पास सहकारिता मंत्रालय भी है। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन हो गए? भूपेंद्र पटेल। और गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। अभी एक गुजराती फिल्म है छेल्लो शो, जिसे भारत की तरफ से ऑफिशियल एंट्री मिली है नाइन्टी फिफ्थ अकेडमी अवार्ड्स के लिए, यानी कि 2023 के ऑस्कर के लिए, जो कि इसका नाइन्टी फिफ्थ एडिशन है। अभी आपको याद है अक्टूबर के महीने में बार बार डिफेंस एक्सपो का आयोजन हुआ था गुजरात के गांधीनगर में, जिसका थीम आप जरूर याद रखना, पाथ टू प्राइड। और गुजरात के भुज में बना है देश का पहला देश का पहला भूकंप स्मारक, जिसका नाम है स्मृति वन। और आपको याद होगा प्रधानमंत्री जी ने गुजरात के मेहसाणा जिले में मोडेरा को भारत का पहला 24/7 सौर ऊर्जा संचालित गांव घोषित किया था। और प्रधानमंत्री जी ने ही गुजरात के बनासकांठा जिले के दीसा में भारतीय वायुसेना के नए एयरबेस की स्थापना भी की है। आपको याद है ना कि गुजरात की गिफ्ट सिटी में स्थापित होगा भारत का पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्री क्लस्टर, और गुजरात के लोथल में भारत का पहला समुद्री संग्रहालय भी बनेगा। और गुजरात जो है ये सेमीकंडक्टर नीति को शुरू करने वाला पहला राज्य भी है। भारत की पहली स्टील सड़क ये कहाँ पे बनी थी? सूरत में बनी थी। और सूरत में ही बुलेट ट्रेन का पहला स्टेशन भी बन रहा है। बाकी न्यू डेवलपमेंट Bank ये गिफ्ट सिटी में कार्यालय खोलने वाली पहली बहुपक्षीय यानी कि मल्टीलेटरल एजेंसी बनी है। और इस कार्यालय के लिए डायरेक्टर जनरल बनाए गए थे डीजे पांडियन। और अभी डब्ल्यू एच ओ ने global centre for traditional medicine की आधारशिला रखी थी गुजरात के जामनगर में। और भारत के पहले पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का उद्घाटन किया गया था गुजरात के गांधीनगर में। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप यहाँ से याद रखिएगा। बढ़ते आगे चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में दुनिया के सबसे गंदे आदमी अमो हाजी का निधन हो गया, वे किस देश के थे? तो आंसर होगा ईरान। तो ईरान के रहने वाले थे अमो हाजी, जिनका भी 94 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। अच्छा, अब आपके मन में आ रहा होगा कि इन्हें दुनिया का सबसे गंदा आदमी क्यों कहा जाता था? क्योंकि वो दशकों से नहाए नहीं थे। जैसे कि आप नहीं नहाते हो सर्दियों में, वो तो गर्मी में भी नहीं नहाते थे। देखो आपके सीनियर थे वो। अच्छा, वो नहाते क्यों नहीं थे? तो उन्हें लगता था कि वे नहाएंगे तो वो बीमार हो जाएंगे। लेकिन अभी कुछ महीने पहले वहां के कुछ ग्रामीण लोगों ने उन्हें जबरदस्ती पकड़ के नहला दिया कि नहाओ यार चचा यार, बहुत गंद फैला रखी है। लेकिन फिर कुछ समय के बाद वो बीमार पड़ गए और फाइनली उनका निधन हो गया। और इनके ऊपर 2013 में उनके जीवन पर the strange life of Amou Haji नाम की एक शॉर्ट फिल्म भी बनी थी। अच्छा, ईरान की बात है तो ईरान की कैपिटल क्या है? तेहरान है। और इसकी नई करेंसी है तोमान। और इसके नए प्रेसिडेंट कौन बने थे? इब्राहिम रईस। और याद रखना, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का नाइन्थ नंबर का मेंबर बना है ईरान। ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको ध्यान रखना। बढ़ते आगे। चलो बताओ, अभी हाल ही में किस राज्य या यूनियन टेरिटरी के सांसद ने मैं भी सुभाष अभियान शुरू किया है? तो आंसर होगा लद्दाख। तो लद्दाख के सांसद हैं जामयांग सेरिंग नामग्याल। अभी इन्होंने लेह में मैं भी सुभाष नाम से एक अभियान को शुरू किया है। इसे संस्कृति मंत्रालय के सहयोग से शुरू किया गया। वैसे संस्कृति मंत्री कौन है? जी किशन रेड्डी है। अच्छा, इस अभियान का उद्देश्य क्या है? स्वतंत्रता संग्राम में नेताजी के योगदान के बारे में जागरूकता पैदा करना, मतलब एक तरह की ये प्रदर्शनी होगी। अच्छा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस के जन्म दिवस को यानी कि 23 जनवरी को हम मनाते हैं पराक्रम दिवस के रूप में। ये नया डे है, इसको याद रखना। और आपको लेटेस्ट याद होगा, अभी प्रधानमंत्री जी ने नेताजी की एक स्टेचू, एक प्रतिमा का अनावरण किया था इंडिया गेट पर, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 28 फीट ऊंची है। और वैसे हावड़ा कालका मेल ट्रेन का नाम नेताजी एक्सप्रेस रखा गया, रखा गया, ये भी याद रखना। अब आप मुझे बता दो कि नेताजी के नाम पे एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी आपको मिलेगा, कहाँ पर मिलेगा? तो याद रखना कोलकाता में। कोलकाता इंटरनेशनल एयरपोर्ट को ही कहते हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस इंटरनेशनल एयरपोर्ट। इनके नाम पे एक आइलैंड भी है अंडमान निकोबार में, जो रॉस द्वीप है, उसका नाम इनके नाम पे रखा गया है। और आप जानते ही हो 1944 में नेताजी ने आजाद हिंद फौज को एक नारा दिया था। कौन सा नारा? तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा। तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रखना। बढ़ते हैं आगे। चलो बताओ, 6 से लेकर 18 नवंबर 2022 तक संयुक्त राष्ट्र की 27वीं जलवायु परिवर्तन बैठक यानी कि कोप 27, इसका आयोजन कहाँ पे होगा? तो आंसर होगा मिस्र में, मिस्र यानी कि इजिप्ट में। तो संयुक्त राष्ट्र की सत्ताईसवीं जलवायु परिवर्तन बैठक यानी कि कोप सत्ताईस कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, ये 6 से लेकर 18 नवंबर 2022 तक मिस्र के शर्म अल शेख में आयोजित की जाएगी। और इस तरह से अफ्रीका पांचवी बार किसी जलवायु सम्मेलन को होस्ट कर रहा है। ये जो कोप 27 है ये तीन मुख्य क्षेत्रों पर केंद्रित होगा, जैसे कि उत्सर्जन को कम करना, देशों को जलवायु परिवर्तन से निपटने में मदद करना और तकनीकी सहायता प्रदान करना तथा विकासशील देशों के लिए धन प्राप्त करने में मदद करना। ये तो कोप 27 की बात हो गई, आपने पढ़ लिया, इजिप्ट में हो रहा है 2022 में। अगर बात करें पिछला वाला कोप 26 कब हुआ था और कहाँ पे हुआ था, 2021 में हुआ था स्कॉटलैंड ग्लासगो में। और अगले साल कोप 28 ये कहाँ पे होगा, यूनाइटेड अरब अमीरात में होगा। अच्छा, इसकी पहली बैठक यानी कि बात करें कोप वन की, तो वो कब और कहाँ पे हुई थी, तो 1995 में हुआ था बर्लिन जर्मनी में। ये आप याद रखना। बढ़ते आगे चलो फिर बताओ, हाल ही में कदमत तट और थुंडी तट को नीले समुद्र तटों की सूची में शामिल किया गया है। आपसे पूछ रहे हैं ये कहां पर है, तो आंसर होगा लक्षद्वीप। तो अभी अक्टूबर 2022 तक ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट पाने वाले भारतीय समुद्र तटों की संख्या कितनी हो गई है, तो आंसर होगा 12। एक तो ये आप याद रखना, ये जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट है ये दुनिया के सबसे स्वच्छ समुद्री तटों को दिया जाने वाला एक इको लेबल है। और ये देता कौन है, फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन, जो कहां पर स्थित है, डेनमार्क में। तो अभी दो भारतीय समुद्री तटों को मिल गए हैं, इससे पहले 10 रहे होंगे। और वो 10 कौन कौन से थे ये मैं आपको बता रहा हूं मैप के थ्रू। तो आप मैप में इसकी लोकेशन भी देख सकते हो और उनके नाम भी देख सकते हो, चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अच्छा, यहाँ पे तो हमने बात कर ली कि कितने भारतीय समुद्री तट हैं जिनको ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट मिल चुका है, तो 12 आपने आंसर कर दिया। अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में कितने रामसर स्थल हो चुके हैं तो आंसर होगा आपका, आपका 75। ये आप जरूर याद रखना। बढ़ते आगे फिर बताइए, हर साल विलय दिवस मर्जर डे कब मनाया जाता है, तो आंसर होगा 26 अक्टूबर को। तो क्यों मनाते हैं 26 अक्टूबर को ये विलय दिवस मर्जर डे? तो 26 अक्टूबर 1947 को उस समय जम्मू कश्मीर के जो राजा हुआ करते थे महाराजा हरि सिंह, उन्होंने भारत के साथ विलय के दस्तावेजों पर हस्ताक्षर किए थे, इसीलिए मनाते हैं। एक्चुअली में हुआ क्या था, तो पहले वहां के महाराजा थे महाराजा हरि सिंह जम्मू कश्मीर के, उन्होंने भारत में शामिल होने से पहले मना कर दिया था कि नहीं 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 हमें शामिल नहीं होना, हमें तो स्वतंत्र रहना है। हमने कहा ठीक है चलो बढ़िया है, अपने हिसाब से रहो। लेकिन पाकिस्तान तो हमारी तरह नहीं था ना, उसकी तो नीयत खराब हो गई, उसने जम्मू कश्मीर को अपने कब्जे में लेने के लिए आक्रमण कर दिया। तब जाकर के महाराजा हरि सिंह को अक्कल आई, बुद्धि आई कि पाकिस्तान में जाने से अच्छा है कि भैया हिंदुस्तान के साथ मिल जाओ।
उसी में फ़ायदा है। तो उन्होंने फिर भारत से मदद मांगी और 26 अक्टूबर 1947 को भारत के साथ विलय के दस्तावेजों पर हस्ताक्षर कर दिए। तो इसीलिए 26 अक्टूबर को ये दिन हम मनाते हैं। लेकिन तब तक पाकिस्तान जम्मू कश्मीर के कुछ पोर्शन को अपने कब्जे में ले चुका था। उसी को आज हम पीओके पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर के रूप में जानते हैं। लेकिन आप जानते हो जम्मू कश्मीर भारत में तो आ गया था, लेकिन पूरी तरह से भारत में नहीं आया था। ये एक राज्य बना हुआ था जिसका खुद का एक संविधान था, खुद का एक फ्लैग था। पूरी तरह भारत में ये शामिल कब हुआ था? जब केंद्र सरकार ने 5 अगस्त 2019 को जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को हटा दिया था और फिर जम्मू कश्मीर पूरी तरह से भारत में शामिल हुआ। फिर आपको पता है 31 अक्टूबर 2019 को हमने इसके दो पार्ट कर दिए थे, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, मतलब दो यूनियन टेरिटरी में इसको डिवाइड कर दिया। इसीलिए 31 अक्टूबर को यूनिटी डे के रूप में भी मनाते हैं। अच्छा, अक्टूबर के इंपॉर्टेंट डेज को हम लोग पढ़ रहे हैं, तो अक्टूबर के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज है एक बार उनको रिवाइज कर लेते हैं, अगर आपको याद है तो साथ साथ बोलते हुए चलना। तो एक अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस के रूप में मनाया, एक अक्टूबर को ही वर्ल्ड वेजिटेरियन डे मनाया और इंटरनेशनल कॉफी डे और राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली दिवस मनाया। दो अक्टूबर को विश्व कृषि पशु दिवस और स्वच्छ भारत दिवस मनाया। तीन अक्टूबर को विश्व पर्यावास दिवस यानी कि वर्ल्ड हैबिटेट डे मनाया। चार अक्टूबर को वर्ल्ड एनिमल डे मनाया। पाँच अक्टूबर को वर्ल्ड टीचर डे मनाया और पहली बार नेशनल डॉल्फिन डे भी मनाया। सात अक्टूबर को वर्ल्ड कॉटन डे और विश्व मुस्कान दिवस मनाया। आठ अक्टूबर को इंडियन एयरफोर्स डे होता है। नौ अक्टूबर को विश्व डाक दिवस। दस अक्टूबर को विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस यानी वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे। ग्यारह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस। बारह अक्टूबर को विश्व गठिया दिवस आर्थराइटिस डे और बारह अक्टूबर को पहली बार हमने विश्व स्लॉथ बियर दिवस मनाया। तेरह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय आपदा न्यूनीकरण दिवस international day of disaster risk मनाया और विश्व दृष्टि दिवस भी मनाया। फिर चौदह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस मनाया। सोलह अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे, सत्रह अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया। बीस अक्टूबर को वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे मनाया। अक्टूबर को हमने वर्ल्ड स्टैटिस्टिक डे भी मनाया था। तो ये आप ध्यान रखना। बढ़ते आगे। फिर बताओ, अभी अक्टूबर 2022 में किस देश ने वाणिज्यिक खेती और भांग के वितरण को मंजूरी दे दी है? तो आंसर होगा जर्मनी। तो अभी जर्मन सरकार ने उस प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है जो राज्य लाइसेंस प्राप्त और नियंत्रित वाणिज्यिक खेती कर रहे हैं, तो अब ये प्रस्ताव उन्हें भांग के वितरण की अनुमति देगा। इसके अलावा व्यक्तिगत उपभोग के लिए 20 से 30 ग्राम भांग प्राप्त करना और रखना भी कानूनी होगा। और इस तरह से जर्मनी माल्टा देश के बाद भांग को वैध बनाने वाला दूसरा यूरोपीय संघ का देश बन गया है। ये पॉइंट भी याद रखना। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि अभी भांग की खेती को खत्म करने के लिए किस भारतीय राज्य ने एक ऑपरेशन चलाया था, ऑपरेशन परिवर्तन, तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश ने। बात यहाँ जर्मनी की है तो ये रहा मैप में जर्मनी, कैपिटल बर्लिन है, करेंसी यूरो है, प्रेसिडेंट है फ्रैंक वॉल्टर स्टीनमेयर, चांसलर हैं ओलाफ स्कोल्ज, पूर्व चांसलर थे एंजेला मर्केल। इनसे भी दो Current Affairs के प्रश्न बनेंगे आपके। अभी इनको यूनेस्को शांति पुरस्कार मिला था और अभी United Nation Human Right Council का नॉनसेंस शरणार्थी पुरस्कार 2022 भी इनको मिला है। चलो आप बताओ, अभी 2022 में जी सेवन की अध्यक्षता ये किस देश के पास है? हम बढ़ते हैं आगे। अब बताओ, अक्टूबर 2022 में बंगाली फिल्मों के राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्तकर्ता निर्देशक का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? पिनाकी चौधरी। तो बंगाली फिल्मों के राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्तकर्ता निर्देशक पिनाकी चौधरी का भी बयासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। उन्होंने 1996 में संघात और 2007 में बल्लीगंज कोर्ट के लिए दो बार राष्ट्रीय पुरस्कार जीते थे। अब बात करेंगे कल के वीडियो में पूछे गए प्रश्न के उत्तर की। तो आपसे पूछा था कि अभी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ब्लैक लिस्ट में शामिल होने वाला तीसरा देश कौन सा बन गया, तो आंसर होगा म्यांमार। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। और हाँ, आप लोग एक बार चेक कर लीजिए कि वीडियो को आपने लाइक तो कर दिया है ना, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करके ज़रूर जाइएगा। और हाँ, अपने दोस्तों के साथ में या जो भी आपका स्टडी ग्रुप हो गया तो उनके साथ इस कंटेंट को, इस वीडियो को, मेरी मेहनत को शेयर ज़रूर करना। व्हाट्सएप के थ्रू, फेसबुक के थ्रू एक बार प्लीज़ शेयर ज़रूर कर देना। और इन सभी की प्रैक्टिस के लिए इसका क्विज बना करके अपलोड कर दिया गया आपकी crack EXAM Application पे, वहीं पे PDF भी आपको मिल जाएगी। और डेली के टेन STATIC प्रश्न जो आपके Current Affairs से बन रहे हैं उसका डेली क्विज बनता है। आपकी जनरल साइंस जो आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं उसका भी डेली दस क्वेश्चंस का क्विज बनता है, तो वो लगाते रहिएगा ताकि आपकी प्रैक्टिस बने रहे। और अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।